आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सावन special recipe, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस कोकोनट का हलवा। जी हाँ, बहुत ही ज़्यादा इजी है ये बनाना और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। थोड़े इसमें ड्राई फ्रूट्स और थोड़ा सा घी ऐड करना है बस, और बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस आपका हलवा बनकर तैयार होगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है 2 नारियल, जिनको मैंने फोड़कर छील लिया है। इस तरह से थोड़े बड़े बड़े टुकड़े रखे हैं और अब इन टुकड़ों को हमें छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है। जितना छोटा आप करेंगे तो ये मिक्सी में ग्राइंड करने में बहुत ज़्यादा आसानी रहेगी। तो देखिए, बहुत ज़्यादा बारीक टुकड़े आप कर लें तो अच्छा है। आप इसको किस कर भी ग्राइंड कर सकते हैं, जैसा आप चाहें वैसा, पर ये मेथड से टाइम कम लगेगा और बहुत ज़्यादा इजीली आपके ये बारीक बारीक पीस कट हो जाएंगे। अब हमें क्या करना है, थोड़ा थोड़ा नारियल लेकर हम ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंडिंग जार में लगभग मैंने आधा ले लिया है और इसे ग्राइंड कर लिया है। तो देखिए मैंने किस तरह का ग्राइंड किया है। इस तरह से हल्का दरदरा है, कुछ कुछ थोड़े पीसेस भी हैं इसमें और कुछ एकदम ग्राइंड भी हो गया है। तो इसी तरह का हमें चाहिए, बहुत ही अच्छा हलवा आपका बनकर तैयार होगा। तो जो ग्राइंड किया हुआ नारियल है वो मैं एक बड़े बाउल में निकाल लेती हूँ सारा, और जो बाकी का बचा हुआ नारियल था ना, वो भी मैंने ग्राइंड कर लिया है। तो इसे भी हम बड़े बाउल में निकाल लेते हैं। तो देखिए इस तरह से ये पूरा नारियल मैंने ग्राइंड कर लिया है और जो बड़ा बाउल था जिसमें मैंने पीसेस कट किए थे वही पूरा भरकर ये जो पिसा हुआ नारियल है वो तैयार हुआ है। तो अब हम इसको मेज़र करेंगे कि कितना कटोरी है, कितना है। तो उसी तरह से हम चीनी का भी मेज़रमेंट लेंगे। तो देखिए मैंने ये पूरी कटोरी भर रही हूँ अच्छे से दबा दबा के। ये देखिए इस तरह से दबा दबा कर मैंने इसको भरा और ऊपर जो बाकी का हिस्सा था वो मैंने निकाल दिया और एक प्लेन सरफेस रेडी किया। और इस तरह से ये एक कटोरी और ये सेकंड कटोरी हम फिल कर रहे हैं। तो देखिए आप, मैंने ये सेकंड कटोरी भी फिल कर ली है और पूरी तरह से इसको भी दबा दबा कर अच्छे से भरा है ताकि एकदम परफेक्ट मेज़रमेंट हमें पता चले कि कितना है। तो देखिए इस तरह से 3 कटोरी हमें ये नारियल किसा हुआ मिला है। तो 3 कटोरी ये तय है और इसी तरह से हम चीनी का मेज़रमेंट भी अब आसानी से कर पाएंगे। तो अब चलिए हम आगे की तरफ चलते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने एक कटोरी भुनी हुई मूंगफली ली है, जिनके छिलके निकाल कर मैं एकदम पाउडर बना लूँगी, इसको ग्राइंड कर लूँगी। और साथ ही एक बड़ी कढ़ाई ली है जिसमें एक बड़ा चम्मच मैंने अभी घी डाला है, इसे मेल्ट होने देते हैं। और यहाँ पर मैंने काजू, पिस्ता और बादाम की कतरन ली है। जो मेरा हाथ है उसी से मैंने एक एक मुट्ठी तीनों चीज़ों की कतरन ली है और इन्हें अब घी में हम रोस्ट कर लेते हैं। 2 मिनट तक हमें इन्हें घी में सेकना है अच्छे से और फिर सारी जो कतरन है ड्राई फ्रूट्स के, इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
तो ये देखिए मैंने कतरन को अच्छे से घी में सेक लिया है और थोड़ा सा घी मैंने वो कढ़ाई में और डाला है। और जो नारियल हमने किसे हुए थे, ग्राइंड किए हुए थे, वो हम कढ़ाई में अच्छे से डाल देते हैं। तो सारा ही नारियल मैंने इसमें डाल दिया है। ये देखिए पूरी तरह से थाली एकदम साफ़ कर दी और जो भी पिसा हुआ नारियल था वो कढ़ाई में डाल दिया। तो अब हम इसे एकदम स्लो गैस पर अच्छे से इसे थोड़ी देर के लिए सेकेंगे। लगभग 5 से 6 मिनट के लिए आपको नारियल को अच्छे से सेकना है। और इसमें मैंने थोड़ी देर सेका इसको, थोड़ी सी मुझे घी की ज़रूरत लगी तो मैंने थोड़ा सा घी और डाला है। बहुत ज़्यादा घी इस्तेमाल नहीं करना है, कटोरी भर के थोड़ा ही घी डाला है। और फिर जो रोस्टेड पीनट्स थे उसको मैंने पीस लिया था, ग्राइंड कर लिया था, वो भी इसमें डाल दिया। तो लगभग 5 से 6 मिनट मैंने इसको अच्छे से भुना और फिर इसके बाद में 2 कटोरी चीनी मैंने इसमें डाली है। 3 कटोरी ये नारियल किसा हुआ हमें मिला था, लेकिन मैंने 2 कटोरी ही चीनी इसमें डाली है। ऐसा समझ लीजिए कि 2 नारियल और 2 कटोरी चीनी, इस तरह से हमें मेज़र करके चीनी लेनी है। और चीनी अच्छे से मिक्स करने के बाद ये ड्राई फ्रूट्स भी जो सेके थे वो भी इसमें डाल देंगे और साथ ही ये कार्डमम पाउडर है ये भी इसमें डाल देते हैं। कार्डमम पाउडर से बहुत ही अच्छा टेस्ट मिलता है हमें। तो देखिए मैंने यहाँ पर चीनी का चाशनी नहीं बनाया है, हलवे बनाने के लिए मैंने डायरेक्ट ही चीनी इसमें डाली है। आपको इसमें दूध मावा कुछ भी नहीं डालना है, सिंपली ये हलवा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी इसी तरह से बनकर तैयार होगा। चीनी मेल्ट होने तक आपको इसे पकाना है, लगभग 2 से 3 मिनट या 4 मिनट भी लग सकते हैं। चीनी का जो करकरापन होता है वो मुंह में नहीं आना चाहिए, आप बीच में टेस्ट भी कर सकते हैं। तो देखिए चीनी अच्छे से मिक्स हो गई है। तो अब मैं इसको एक बाउल में निकाल लेती हूँ। जिस बाउल में मैंने इसको मेज़र किया था उसी बाउल में मैंने निकाला है। और इस तरह से थोड़ी सी काजू पिस्ता कतरन और ऊपर से डाल देती हूँ गार्निशिंग के लिए और आपका कोकोनट का हलवा बनकर तैयार है। भगवान के भोग के लिए आप इसे ज़रूर बनाएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।